पढ़ो, रटो, लिखके आजाओ, पुराने 5 साल के पड़ो, लिखके आजाओ, माक्स आजाएंगे मेरा confidence डाउन हो जाएगा, बहुत सारे बंचे मुझे बोलते हैं कि सर, हम लोग जो test series attend करते हैं, ने-ने questions प्रैटिस करते हैं, हमसे गलत हो जाते हैं सबसे बड़ी जो problem होती है, वो है problem solving skill, mathematics के अंदर कैसे इस skill को improve किया जाए, आज मैं पूरे यहां पे points डिसकस करने वाला हूँ और यह बड़े important point होने वाले हैं, अगर आप किसी comparative exam की तहारी कर रहे हैं, तो इसलिए मैं आपको बताना चाता हूँ कि जब आप graduation करते हैं, तो वहाँ पे जो पूछे जाते हैं, प्रश्न वो descriptive होते हैं, आप पढ़ते हैं, exam में लिखके आ जाते हैं, marks आ जाते हैं, people choice questions, वह इस साब आप से नहीं होते हैं, इसका सबसे बड़ा reason जो होता है, वो होता है, exam pattern की, जब हम comparative exam की बात करते हैं, तो वहाँ पे पूछे जाते हैं, concepts, tricks, और short method की कैसे हम in questions को short method से कर सकते हैं, क्योंकि मालीजी, Kelly Hamilton पे को question पूछा गया, आपको university pattern से पता है कि कैसे इस इसमें जो भी आप university level पे पढ़ रहे हैं, उसमें जो भी concepts important है, उसके short notes बनाईए, अच्छे तरीके से इसको present करिए, और जो competitive exam में पूछा जा रहा है, उसको daily revise and recall करिए, सो इसमें second बात करेंगी, कि जो भी competitive exam के आप तयारी करें, उसके syllabus के इसाब से वहाँ पे जो variety of questions है, उसकी practice करते रही है, क्योंकि जब भी आप problem solving skill को improve करना चाहते हैं, तो उसके सब सब बड़ा tool होता है, जादा से जादा questions को practice करना, variety of questions को practice करना, इसके लिए आप mock test join कर सक सकते हैं, या फिर आप book purchase कर सकते हैं, और book पे questions लगा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा method होता है, अपनी problem solving skill को improve करने का, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसके लिए पहला point बड़ा important है, और वो है concepts का clear होना, जो concepts आपने पढ़े हैं, वो आपको याद होनी भी जरूरी जो test series attain करते हैं, नएने questions practice करते हैं, हमसे गलत हो जाते हैं, तो बड़ा confidence डाउन होता है, ऐसा नहीं है, जब आप गलती करेंगे, तो आप सीखेंगे कि आपको कहां ऐसी चगह है, जहां पर improvement की ज़रूत है, कौन सा ऐसा पार है जो आपका week है, और कौन सा ऐसा पार है, जिस सबसे बड़ी student क्या करता है, जब question को पढ़ता है, तो एक ही बार पढ़ लिया, फिर दूसरी बार पढ़ लिया, समझ में नहीं आ रहा, और कभी-कभी ऐसा होता है, question के language ऐसी होती है, कि बहुत complicated लग रही होती ही, समझ में नहीं आ रहा, पर उसका solution यह होता है, ऐसा अगर होता है, तो आपको question को visualize करने के जुरूत है, उसकी जो important points है, उसको write down करिये, और देखिये, कि यह question actually है क्या और क्या पूछना चारा, अगर यह करेंगे, तो कहने के questions को आप सही कर देंगे, एक और जो सबसे बड़ी बात होती ही, questions को 2-3 बार अलग-अलग interval में पढ़ होती है, तो यह बहुत important चीज होती है, जो आपको समझने की जरूत है, और जो 5th point है, वो बहुत important है, और वो है PYQs, that is previous year question, अगर आप CSIR, NET, IAD, 6M, GATE, अगर आप SSC, CGL, BANK, UPSC, किसे भी exam की तयारी करें, जो previous year question है, पहले जो आएवे questions है, उनका pattern आप देखिये, किस त बताना चाहता हूँ, summarize करना चाहता हूँ, कि क्या-क्या important बात है, आपको ध्यान रखनी है, जब भी आप question को solve करें, तो से जो related concepts है, उनको हमेशा review और recall करते रहिए, दूसरा है, variety of questions को solve करते रहिए, तीसरा यहाँ पर कोई भी question आप solve करें, तो हमेशा challenge लेना स्टार्ट कर करने के लिए, तो मुझे लगता है, वीडियो आपको बहुत अच्छे तरीके समझ में आया होगा, आपको ऐसा कौन सा पॉइंट नजर आता है, जो problem solving skill के लिए बहुत important होता है, ब्लीज कमेंट करके जरू बताईए, लाइक करें, शेर करें और चनल को जरू सस्काइब करे इसमें हमारी एक website बनी है, mathscare.com, जिसमें हम अलग-अलग university के full syllabus को यहां पर upload कर रहे है, और यह website आपके लिए बहुत ही helpful है, अगर आप किसी भी universities अपना graduation कर रहे है, प्लीज कमेंट करके जरू बताएए, अगर आपको कोई challenges आ रहे हैं इस website को यूज कर रहे हैं, तो comment करके जरूर बताते रहे है, thank you so much for watching me, और मेरा जो नया वाला channel है, जहाँ पर मैं, खाफी सारी short tricks upload कर रहा हूं, mathematics के लिए, वो playlist आप यहां जाके देख सकते हैं, और यहां जाके channel को subscribe कर सकते हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, bye-bye.